Now students देखिए इस क्लास में हम बात करेंगे second law of thermodynamics and third law of thermodynamics. अब देखिए students, first law of thermodynamics को तो मैंने आपको लिखवाया भी है और उस पर मैंने आपको सवाल भी कराए हैं, ठीक। अब सुनिए ध्यान से। सेकंड देखो, Third Law of Thermodynamics ज्यादा कुछ खास नहीं, हम लास्ट में डिस्कस कर लेंगे, कभी कभी ऑप्शनल में दिया रहता है। Second Law of Thermodynamics जो है बच्चों आपका, ठीक है ना। अब देखिए ये it is related to entropy change, ठीक। ये यूनिवर्स की एंट्रोपी चेंज के बारे में बताता है। अब एंट्रोपी के बारे में तो पूरा मैं आपको पढ़ा चुका हूं सबको डिटेल में। अब यहाँ पे इसके स्टेटमेंट की बात कर लेते हैं कि third law, second law of thermodynamics क्या कहता है स्टेटमेंट वाइज, और <clears throat> एक टेबल मैं आपको बनवा देता हूं जहां पर आपको ये प्रूफ कराऊंगा मैं कि सिस्टम, जहां पर ये मैं आपको प्रूफ कराऊंगा कि इस यूनिवर्स की एंट्रोपी ऑलवेज इंक्रीजिंग। बस यही बात ये Second Law of Thermodynamics बोलता है। क्या? Total entropy of the universe, ठीक, entropy of the universe always increasing in nature होता है, ठीक है, याद रखिएगा total entropy of universe always increases for irreversible process. Okay, अब ऐसा क्यों लिखा है, अब आइए इसका मैं आपको कारण बताता हूं, ध्यान सुनो बच्चों। According to second law of thermodynamics, जो टोटल एंट्रोपी इस यूनिवर्स की, it is always increasing in nature, यानी कि ये हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। कहने का मतलब ये हमेशा कैसा आएगा, ध्यान से चेक करिए बच्चों, delta S for the universe, delta S for the universe is always greater than zero for irreversible process. Okay, for irreversible process, ठीक है स्टूडेंट्स, फॉर इरिवर्सिबल प्रोसेस। इस बात को नोट कर लीजिए और याद कर लीजिए। अब आइए बच्चों इस पे थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन करते हैं। Process, P R O C E double S process, ठीक। हाँ ये बच्चों इस पर डिटेलिंग करते हैं। देखिए हम लोगों ने पढ़ा हुआ है क्या कि यूनिवर्स जो है वो दो ही चीजों से मिलके बना है, सिस्टम और सराउंडिंग से, ठीक है ना। जो भी हीट का या एनर्जी का या मैटर का जो भी एक्सचेंज होगा वो सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में होगा, और सिस्टम और सराउंडिंग से मिलके यूनिवर्स बना हुआ है, ठीक। कहने का क्या मतलब है बच्चों, ये आपका यूनिवर्स है, ठीक, ये आपका सिस्टम है और ये आपकी सराउंडिंग है। सो यूनिवर्स हमारा किससे किससे मिलके बना हुआ है बताइए, सिस्टम और <clears throat> सराउंडिंग से, ठीक है। तो ये बात तो हम लोग स्टार्टिंग से ही जानते हैं, जस्ट मैं आपको एक बार फिर से बता रहा हूं और ध्यान से सुनिए बच्चों। मान लीजिए कि मान लीजिए <clears throat> मान लीजिए स्टूडेंट्स सिस्टम की एंट्रोपी क्या है, डेल्टा एस ऑफ सिस्टम, और सराउंडिंग की एंट्रोपी क्या है, डेल्टा एस ऑफ सराउंडिंग्स।
ठीक, अब मुझे बताओ कि यूनिवर्स की एंट्रोपी कितनी हो जाएगी, मतलब डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स कितना हो जाएगा। बहुत आसान है, इन दोनों को ऐड कर दो क्योंकि सिस्टम और सराउंडिंग से ही मिलके तो यूनिवर्स बना हुआ है। ठीक, तो इसकी एंट्रोपी में जो चेंज आएगा सिस्टम की और सराउंडिंग एंट्रोपी में जो चेंज आएगा उनका सम करने से ही आपको क्या मिलेगा, entropy change of the universe. ठीक है, तो यहां से बच्चों आपका क्या आ जाएगा, delta S of the universe is equals to delta S of the system और plus delta S of the surroundings. बस ये फॉर्मूला याद कर लीजिए। ठीक, अब देखिए बच्चों, अब आपको मैंने क्लास में पढ़ाया है प्रोसेस आपके दो तरीके के होते हैं। ठीक, एक होता है रिवर्सिबल, एक होता है इरिवर्सिबल। ठीक है ना, देखिए अब नेक्स्ट देखिए जरा, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, देखिए बच्चों, प्रोसेस आपके दो तरीके के प्रोसेस हैं, कौन कौन सा, एक है आपका रिवर्सिबल प्रोसेस, ठीक, और एक है आपका कौन सा, इरिवर्सिबल प्रोसेस। ठीक, अब ध्यान से सुनिएगा, रिवर्सिबल प्रोसेस आपके दो तरीके के हो सकते हैं, साइक्लिक और नॉन साइक्लिक। और इरिवर्सिबल प्रोसेस भी आपके दो तरीके के होंगे, साइक्लिक और नॉन साइक्लिक। सही है, रिवर्सिबल प्रोसेस भी आपके साइक्लिक प्रोसेस और दूसरा क्या होगा आपका, नॉन साइक्लिक। ठीक है स्टूडेंट्स, पहला क्या होगा आपका साइक्लिक और दूसरा क्या होगा आपका नॉन साइक्लिक। ठीक है ना, तो ये हो गया आपका साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस, समझ जाना भाई, साइक्लिक आर ई वी का मतलब रिवर्सिबल प्रोसेस, और यहां पर क्या हो जाएगा, नॉन साइक्लिक इरिवर्सिबल प्रोसेस। ठीक, ठीक है, और इसी तरीके से बच्चों, ओ आई एम वेरी सॉरी, ये क्या लिख दिया मैंने, रिवर्सिबल होना चाहिए ना यहाँ पे, नॉन साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस। उसके बाद इरिवर्सिबल प्रोसेस भी आपका साइक्लिक और नॉन साइक्लिक, यानी कि इसको चलो इसका कलर चेंज कर देते हैं। ठीक, यहाँ क्या हो जाएगा, um, साइक्लिक इरिवर्सिबल प्रोसेस और non cyclic irreversible process, non cyclic irreversible process. ठीक, समझ जाओगे।
अब देखिए कुछ कैलकुलेशंस मैं यहाँ पर करूँगा और उन कैलकुलेशंस के बेसिस पे बच्चों एक कंक्लूजन निकल के आएगा, तो बस आपको कंक्लूजन याद कर लेना है, ठीक। छोटी मोटी कैलकुलेशंस होंगी, ज्यादा टेंशन नहीं है। देखिए जरा, देखिए बच्चों, सबसे पहले आप आ जाओ साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस में, ठीक। तो बच्चों साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस में जो delta S of the system होगा वो कितना हो जाएगा, ध्यान से सुनिए बच्चों जरा। देखिए यहां पर मैंने आपको बोला कि delta S of the system कितना हो जाएगा, बता सकते हो आप? बोलिए, खुद सोचिए बच्चों, delta S of the system यहां पर कितना होगा बताइए। हम्म, जीरो। क्यों भाई? साइक्लिक है तो इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम होगा, और यदि इनिशियल और फाइनल भाई साइक्लिक है ना, तो ए से चला था, बी से, सी से, डी से होते हुए वापस ए पे आ जाएगा, तो इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम है, और यदि इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम है तो एंट्रोपी तो स्टेट फंक्शन है, तो एंट्रोपी में कोई चेंज नहीं होगा, यानी कि delta S of the system कितना हो जाएगा, जीरो। अब delta S of the surrounding कितना हो जाएगा, ये फील करने वाली बात है, ये थोड़ा सा फील करने वाली बात है, ये फील करने, ये फील करके आएगा आपको। कैसे, ध्यान सुनो, साइक्लिक है और रिवर्सिबल है, तो सुनो ये जो delta S of the system zero है ये साइक्लिक की वजह से आया है, ये जो आंसर लिखा है ये साइक्लिक की वजह से निकल लिखा है क्योंकि इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम है। लेकिन delta S of the surrounding वो आप जीरो क्यों रख रहे हो? क्योंकि बच्चों रिवर्सिबल में क्या होता है, सिस्टम और सराउंडिंग इक्विलिब्रियम में रहते हैं, सिस्टम और सराउंडिंग इक्विलिब्रियम में रहते हैं। याद है रिवर्सिबल में क्या होता है, याद करिए, पिस्टन ऐसा वाइब्रेट करते हुए जाता है, मैंने आपको बताया था, ठीक, मतलब सिस्टम और सराउंडिंग इक्विलिब्रियम में रहेंगे। कहने का मतलब है दोनों का टेम्परेचर लगभग सेम रहेगा। कहने का मतलब क्या है sir, temperature of, temperature of system, भाई क्या है आपका रिवर्सिबल है ना, तो temperature of system and surroundings will be approximately equal, will be approx equal, दोनों लगभग सेम रहेंगे। अब बताओ अगर दोनों का टेम्परेचर सेम है, ध्यान सुनो, अगर आपका सिस्टम और सराउंडिंग दोनों का टेम्परेचर लगभग सेम है, क्योंकि दोनों भाई रिवर्सिबल प्रोसेस में दोनों इक्विलिब्रियम में रहते हैं, तो दोनों का टेम्परेचर लगभग सेम है। यदि टेम्परेचर सेम है, यदि टेम्परेचर सेम है, यदि टेम्परेचर सेम है, ध्यान से सुनिए, टेम्परेचर सेम होने पे एक बार आप कह रहे हो सिस्टम की एंट्रोपी जीरो है, तो भाई उतना टेम्परेचर तो सराउंडिंग का भी है, तो सराउंडिंग की भी एंट्रोपी जीरो होगी। ये चीज है थोड़ा फील करने वाला, खुद सोचो यार, जितना टेम्परेचर सिस्टम का है उतना ही सराउंडिंग का है, तुमने बोला भाई सिस्टम इक्विलिब्रियम है रिवर्सिबल है, ठीक। तो यार किसी टेम्परेचर टी पे, मान लो इसका भी टेम्परेचर टी, इसका भी टेम्परेचर टी, ठीक, तो किसी टेम्परेचर टी पे अगर एंट्रोपी जीरो तो उसी टेम्परेचर टी पे एंट्रोपी जीरो होगी।
दोनों का टेम्परेचर सेम, उसकी एंट्रोपी जीरो तुमने बताया क्योंकि वो साइक्लिक है, तो उसकी एंट्रोपी निकालने के बाद आपने गेस लगाया कुछ, आपने क्या कहते हैं रीजनिंग करी और उसके बाद बता दिया डेल्टा एस भी सराउंडिंग का भी कितना होगा, जीरो, क्योंकि सराउंडिंग का भी टेम्परेचर उतना ही यार, उतने ही टेम्परेचर पे एंट्रोपी तो लगभग सेम होगी, ठीक। तो यदि सिस्टम की जीरो है तो सराउंडिंग की भी जीरो होगी। अब ऐसा करने के बाद एक बात बताओ, ऐसा करने के बाद एक बात बताओ, आप ये वाला फंडा लगा दो, क्या सर ध्यान सुनना, अभी अभी आपको पढ़ाया था क्या, delta S of the universe अगर निकालना है तो सिस्टम का प्लस सराउंडिंग का, सिस्टम का भी जीरो है सराउंडिंग का भी, तो जीरो प्लस जीरो कितना आ जाएगा, जीरो यूनिवर्स का, ठीक। तो यहाँ पे देखिए जरा, इस केस में साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस में delta S of the universe कितना हो जाएगा बोलो, जीरो। क्यों? क्योंकि delta S of the universe is equal to delta S of the system plus delta S of the surrounding, zero plus zero zero. तो भाई ये आपको याद रखना है क्या, केवल बच्चों एक ही ऐसा केस होगा साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस, जो कि हाइपोथेटिकल प्रोसेस है, जो कि हाइपो रिवर्सिबल प्रोसेस तो हाइपोथेटिकल होते हैं ना, ये असली में तो होते नहीं है। तो एक हाइपोथेटिकल प्रोसेस है जिसमें entropy of the universe zero होगी, बाकी सभी जगह एंट्रोपी ऑफ द यूनिवर्स हमेशा पॉजिटिव होती है और नेगेटिव तो कभी नहीं होती है। एंट्रोपी ऑफ द यूनिवर्स कभी भी नेगेटिव नहीं होती। अब आइए यहां पर आइए, नॉन साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस में आ जाइए, ठीक है बच्चों। नॉन साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस में क्या होगा बताइए, नॉन साइक्लिक रिवर्सिबल प्रोसेस में क्या होगा। अब इसके लिए क्या करो, इसके लिए, ठीक है बच्चों, और इसके लिए, इसके लिए लगभग लगभग सबकी कैलकुलेशन क्या है, सेम है, लगभग लगभग सबकी कैलकुलेशन सेम है। इसके लिए आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़ेगा। देखिए बच्चों क्या ध्यान लगाना पड़ेगा, मान लीजिए आपके पास एक सिस्टम है, ठीक। अब देखो जरा ध्यान से, मैं दो चीजें आपको करके दिखा रहा हूं, दोनों ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए एक सिस्टम है, केस वन केस टू, ये देखिए एक सिस्टम है। मान लो बच्चों सिस्टम का टेम्परेचर है टी वन केल्विन, ठीक, सिस्टम का टेम्परेचर टी वन केल्विन और सराउंडिंग्स का कितना है, ये सिस्टम है तुम्हारा और ये तुम्हारी सराउंडिंग्स है। सिस्टम का टेम्परेचर टी वन और सराउंडिंग का टी टू है, ठीक। अब मान लो लेट अस अज्यूम ये केस वन है, ठीक। केस वन में मान लो T two is greater than T one, मतलब बाहर का सराउंडिंग का टेम्परेचर ज्यादा है, सिस्टम का कम है, तो बताओ हीट कहां से कहां फ्लो करेगी, बोलो हीट कहां से कहां फ्लो करेगी, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ। यानी कि बच्चों जो हीट का फ्लो होगा इस तरीके से होगा, ए ऐसे, ये हीट का फ्लो होगा, ये हीट जिसका मैग्नीट्यूड कितना है क्यू, ये हीट का फ्लो होगा। अगर ऐसा हीट का फ्लो होगा तो सराउंडिंग से हीट जा रही है, यानी कि क्यू ऑफ सराउंडिंग कितना रखोगे बोलो, हीट ऑफ, अरे यार भाई एक second, yes, heat of surrounding कितना आएगा बच्चों बताइए, माइनस क्यू, क्योंकि यार यहां से हीट यहां जा रही है और यहां आ रही है, इसलिए हीट ऑफ द सिस्टम कितना हो जाएगा, heat of the system, system heat gain कर रहा है, ठीक, तो इसको आप प्लस क्यू लोगे, सही है, इसको आप क्या लोगे, प्लस क्यू लोगे, ठीक है। अब ध्यान देंगे बच्चों, देखिए जरा ध्यान से, तो अगर मैं आपसे एंट्रोपी का फॉर्मूला याद है क्या होता था, क्यू अपॉन टी, भूल गए हो तो सुन लो ध्यान से बच्चों, चेंज इन एंट्रोपी का फॉर्मूला क्या होता था, क्यू अपॉन टी, ठीक है। हालांकि यहां क्या होता था आपका, <clears throat> यस, क्यू इरिवर्सिबल होता था, है ना, क्यू इरिवर्सिबल होता था, ठीक है, क्योंकि जनरली जो प्रोसेस होते हैं आपके इरिवर्सिबल होते हैं, तो क्यू इरिवर्सिबल हम लोग लिखते थे, बट फिर भी आप इसको क्यू अपॉन टी से भी बता सकते हो। हम कुछ निकालने जा रहे हैं, ध्यान से करो। हमने क्या करा, हमने कहा कि अगर हम delta S of the surrounding निकालें कितना आ जाएगा बताओ, minus Q by T, minus Q by, और सराउंडिंग का टेम्परेचर कितना है टी टू, और इसी तरीके से अगर हम delta S of the system निकालें तो कितना आ जाएगा बताइए, plus Q by T one. अब अगर हम बच्चों यहां कैलकुलेशन करें, कौन सी calculation, delta S of the क्या कहते हैं यूनिवर्स निकाल लें, तो क्या हो जाएगा, delta S of the system और plus delta S of the surrounding. समझ रहे हो बात को भाई, ठीक। अब देखो delta S of the system कितना है तुम्हारा, plus Q upon T one, यानी Q upon T one minus ये कितना है आपका, माइनस क्यू कर दिया क्योंकि delta S of the surrounding कैसा है, नेगेटिव है, delta S of the surrounding minus Q by T two है। अब सुनो, यहां से क्यू कॉमन आ जाएगा और ब्रैकेट में क्या बचेगा बोलो, जब क्यू आपका कॉमन आएगा तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, one upon T one minus one upon T two is equals to Q common था। अब एलसीएम लोगे T two minus T one, क्या हो जाएगा T two minus T one by कितना हो जाएगा बोलो, टी वन टी टू। हाँ भैया अब बताओ जरा क्या मान के चले थे, T two is greater than T one, तो T two is greater than T one, तो ये पॉजिटिव आएगा भाई, ये बड़ा ये नंबर छोटा, तो बड़े में से छोटा घटाओगे तो आंसर कैसा आएगा, पॉजिटिव। कहने का ये मतलब है कि delta S of the universe तुम निकाल रहे थे, कंक्लूजन सुनो ध्यान से, delta S of the universe तुम निकाल रहे थे और कैसा आ गया ये बोलो, पॉजिटिव का मतलब जीरो से ग्रेटर आ गया। ये लो, मैंने आपको बोला ना, क्या मैं आपको बोल रहा हूं बार बार, क्या साइक्लिक रिवर्सिबल का delta S of the universe zero होता है, बस वो हाइपोथेटिकल प्रोसेस है, हाइपोथेटिकल तो ये भी, बट, बट इसको छोड़ के बाकी सारे केसेस में delta S of the universe हमेशा कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। और ध्यान से सुनिए जरा, यहां पर देखिए उन्होंने डेफिनेशन में Second law of thermodynamics definition में delta S of the universe is greater than zero, यानी पॉजिटिव। इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए क्यों बोला? क्योंकि जनरली जो प्रैक्टिकली हम लोग प्रोसेस करते हैं वो इरिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं, ठीक। तो देखा आपने बच्चों यहाँ पर क्या हुआ नॉन साइक्लिक के लिए, आपने देखा क्या, according to this case number one, case number one में तुमने क्या करा, सिस्टम की हीट कैसी मानी है, पॉजिटिव, क्योंकि वो हीट गेन कर रहा है, ठीक। तो सिस्टम की एंट्रोपी कैसी हो जाएगी, positive, according to our diagram जैसा हमने बनाया था उसके हम अकॉर्डिंग कर रहे हैं। सिस्टम की हीट कैसी हो गई बताओ, पॉजिटिव। और सुनो, delta S of the surrounding कैसा हो गया, नेगेटिव। तुम बस एंट्रोपी की बात करो, delta S of the system कैसा आ रहा था, positive. Delta S of the surrounding कैसा आ रहा था, बोलो, नेगेटिव। चेक कर लो, कहां गया भाई, कहां गया, हम्म, delta S of the surrounding negative और delta S of the system positive. जब क्या है, T two is greater than T one, surrounding का टेम्परेचर सिस्टम से ग्रेटर है। और एंट्रोपी ऑफ द यूनिवर्स कितना आ रहा है तुम्हारा, पॉजिटिव, ठीक, ये चीज है। तो आपको बस ये लास्ट में जो मैं रिजल्ट निकाल रहा हूं ना ब्लू कलर से, चलो इसको मैं ब्लू कलर से लिख देता हूं, है ना, इसको याद रखना है। मैं जो लास्ट में रिजल्ट निकाल रहा हूं ना इसको याद रखना है, यानी कि delta S of the universe कितना आया आपका, ग्रेटर देन जीरो। ये रिजल्ट याद रखने हैं आपको, ठीक। अब सुनो एक बात, बस ये जस्ट मैं आपको बताना चाहता हूं, ध्यान से सुनिएगा। पता है अगर तुम ऐसा ले लेते हैं क्या, टी वन टेम्परेचर सिस्टम का, सही है, केस नंबर टू तुम इसको बोल सकते हो, केस नंबर टू तुम इसको बोल सकते हो। अभी तुम T one is greater than T two बोल देते हैं और सराउंडिंग का टेम्परेचर तुम टी टू ले लेते हैं मान लो, तब भी रिजल्ट यही आता, टेंशन मत लो, दिखाता हूं मैं आपको। ये टी टू, अब बताओ हीट कहां से कहां फ्लो करती, ऐसे हीट फ्लो करती, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर, सिस्टम से सराउंडिंग। यानी कि बच्चों इस बार, इस बार आपका, अब ध्यान से चेक करो जरा, इस बार आपका जो delta S of the system आ जाता वो कितना आ जाता, delta S of the system कितना आता, फॉर्मूला लगा दो क्यू बाई टी, तो इस बार minus Q by T one रखना पड़ता। बात समझ रहे हो क्यों? क्योंकि सिस्टम हीट बाहर निकाल रहा है तो उसका क्यू कैसा हो जाएगा, नेगेटिव। और इस बार डेल्टा एस ऑफ द क्या कहते हैं सराउंडिंग कितना हो जाता, बोलो, सराउंडिंग हीट गेन कर रहा है इस बार, तो प्लस क्यू और सराउंडिंग का टेम्परेचर टी टू, ठीक। तो इस बार अगर तुम delta S of the universe निकालते तो क्या आता बताओ, सिस्टम प्लस सराउंडिंग या सराउंडिंग का एंट्रोपी प्लस सिस्टम का, यानी कि क्यू बाई टी टू और प्लस इसको करोगे तो minus Q by T one, ठीक।
अब यहां से क्या आ जाएगा, नीचे LCM T one into T two, उसके बाद ये क्यू बाहर आ गया होगा आपका कॉमन, ठीक, और T1 इधर आ गया होगा और माइनस टी टू इधर आ गया होगा। अब बताओ T1 greater than T two है तो फिर से ही तो पॉजिटिव आएगा यार, यही तो बता रहा हूँ। कोई भी केस ले लो कि T1 is greater than T two या T two is greater than T two, delta S of the universe हमेशा पॉजिटिव आएगा। चेक कर लो, delta S of the universe हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव। दोनों केसेस से मैंने आपको करके दिखा दिया है। इसके बाद बच्चों आ जाइए साइक्लिक इरिवर्सिबल प्रोसेस में, ठीक, साइक्लिक इरिवर्सिबल प्रोसेस में, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान दीजिए जरा यहां पर, ध्यान से सुनिए, साइक्लिक इरिवर्सिबल प्रोसेस है, साइक्लिक इरिवर्सिबल प्रोसेस है तो delta S is equals to delta S of the system. हाँ भाई जरा ध्यान दो कितना होगा बोलो। साइक्लिक के लिए सिस्टम का एंट्रोपी कितना होता है, साइक्लिक के लिए सिस्टम का जीरो, क्योंकि इनिशियल और फाइनल स्टेट क्या होते हैं, सेम होते हैं, तो ये जीरो हो गया, ठीक। और अभी अभी मैंने पढ़ाया हुआ है पीछे आपको केस लगा के देखिए देख के कि delta S of the universe हमेशा पॉजिटिव आएगा। क्या पढ़ाया है अभी अभी बताइए कि delta S of the universe always positive, केवल साइक्लिक रिवर्सल प्रोसेस को छोड़ के। तो ये मैंने पढ़ाया है। अब बताओ एक बात बताओ, और तुमने क्या पढ़ा हुआ है कि डेल्टा एस ऑफ द क्या ना कहते हैं universe is equals to delta S of the system और प्लस डेल्टा एस ऑफ द क्या सराउंडिंग, है ना। अब सुनो ध्यान से, तो क्या हो जाएगा, delta S of the system zero है, ये जीरो है, तो delta S of the surrounding is equals to delta S of the universe. अब ये बात पता है मैंने क्यों बताई तुम्हें, ये बात इसलिए बताई, delta S of the universe positive है, इसका मतलब delta S of the surrounding भी कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव, क्योंकि ये जीरो है तो delta S of the surrounding भी कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव, ठीक। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, जो केस नंबर टू लिया था ना, केस नंबर टू जो लिया था पहले, वहां पर क्या हो जाता पता है, बस ये नेगेटिव हो जाता, ये पॉजिटिव होता, बट ये भी पॉजिटिव आता हमेशा, ये हमेशा पॉजिटिव आएगा, टेंशन नहीं कोई। अब नॉन साइक्लिक इरिवर्सिबल प्रोसेस में भी यही होगा, बताइए देखिए क्या होगा सर, ये जो समझाया सर, चाहे तो केस वन से समझा दो, ठीक, और चाहे तो केस टू से, तो क्यों, क्योंकि मैंने केस वन से समझाया और सब कुछ, तो मैं केस वन से ही लिख रहा हूँ टेबल में, ठीक है। तो केस वन के अकॉर्डिंग बच्चों ये रहा क्या, delta S of the system कितना आ जाएगा, पॉजिटिव। अगर तुम केस टू लगाते तो delta S of the system negative आ जाता, ठीक। लेकिन कुछ भी कर लो यार, केस वन लगाओ केस टू लगाओ, तुम्हारा delta S of the surrounding हमेशा पॉजिटिव आएगा, बस यही तो याद करना है, ठीक। तो delta S of the surrounding कितना आता, नेगेटिव।
और कुछ भी कर लो, डेल्टा एस ऑफ द क्या कहते हैं यूनिवर्स कितना आ जाएगा तुम्हारा, पॉजिटिव। कैलकुलेशन सेम ऐसे ही होगी जैसे करके दिखाया, केस वन से कर दो चाहे केस टू से कर दो। अब बताओ इस टेबल का क्या करें सर, कुछ मत करो, इस टेबल का कुछ मत करो, इस टेबल का कुछ मत करो, इस टेबल का कंक्लूजन याद कर लो भाई। क्या कि साइक्लिक रिवर्सल प्रोसेस के लिए डेल्टा एस जीरो, बाकी सभी प्रोसेस के लिए चाहे नॉन साइक्लिक रिवर्सल हो चाहे साइक्लिक इरिवर्सल हो चाहे नॉन साइक्लिक इरिवर्सल हो, हमेशा delta S of the universe कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा, ठीक, केवल ये वाला जीरो। और delta S of the universe कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। अब सुनो, Second Law of Thermodynamics यही तो कहता है क्या, क्योंकि देखो जनरली आप प्रैक्टिकली प्रोसेस जो करते हो वो इरिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं, तो इसके लिए उन्होंने स्टेटमेंट बताया है क्या कि इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए डेल्टा एस हमेशा कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। चेक कर लो, total entropy of the universe always increases for irreversible process, बात समझ रहे हो। और रिवर्सल के मैंने दोनों केस आपको करा दिए है ना, एक तो ये बात हो गई, तो ये गेम खत्म आपका भाई। Third second law of thermodynamics का स्टेटमेंट, उसकी कैलकुलेशंस। अब ध्यान से सुनिए, अब बात करते हैं किसकी, Third Law of Thermodynamics की, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम बात करते हैं किसकी, Third Law of Thermodynamics की, और ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक। Third law of thermodynamics, अब इसका स्टेटमेंट डायनामिक्स, इसका स्टेटमेंट पहले मैं लिख देता हूं, फिर मैं आपको फटाफट एक्सप्लेन कर दूंगा, इसमें कुछ भी खास नहीं है, ज्यादा से ज्यादा या तो स्कूल में लिखने के लिए आ जाएगा या तो कहीं टिक लगाने के लिए आ जाएगा, ठीक। Entropy change of pure crystalline, क्या कहता है, entropy change of pure crystalline substance is zero, substance is zero at absolute zero, at absolute zero. हाँ भाई, एट एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। हाँ भाई, क्या आपको पता है एब्सोल्यूट जीरो क्या होता है? जीरो केल्विन को एब्सोल्यूट जीरो बोलते हैं। ध्यान से सुन लो, ध्यान से सुन लीजिए, एब्सोल्यूट जीरो को ही हम क्या बोलते हैं? अगर आपसे कोई पूछे कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर क्या होता है तो उसको बोल देना कि भाई देखो जीरो केल्विन को ही क्या माना गया है, एब्सोल्यूट जीरो। और सुनो, जीरो केल्विन को अगर तुम डिग्री सेल्सियस में चेंज करोगे तो पता है क्या आता है, इसमें से माइनस two hundred seventy three point one five कर देना, तो आंसर कितना आ जाएगा, minus two hundred seventy three point one five degree Celsius. अब खुद दिमाग लगाओ, इतना कम टेम्परेचर, तो वो क्या कह रहे हैं, इतने कम टेम्परेचर पे जो भी प्योर क्रिस्टलाइन सब्सटेंस होगा। अब सुनो एक बात बताऊं यार, इतने कम टेम्परेचर पे ना किसी सब्सटेंस को तुम्हें आ, <laughs> क्रिस्टलाइन मानना ही नहीं है, अगर वो प्योर है वो अपने आप क्रिस्टलाइन हो जाएगा, मतलब सॉलिड फॉर्म में चला जाएगा वो, वेल डिफाइंड अरेंजमेंट उसका हो जाएगा। कोई गैस है वो जम जाएगी, सिंपल शब्द में सुनो, जम जाएगी मतलब फ्रीज हो जाएगी, जैसे बर्फ, जैसे पानी जम जाता है। यार इतने कम टेम्परेचर पे इस यूनिवर्स में, पूरे यूनिवर्स में, ठीक, इतने कम टेम्परेचर पे कोई भी सब्सटेंस ऐसा नहीं है जिसके पार्टिकल्स मोशन करेंगे, करने के लायक ही नहीं रहेंगे यार। इतने कम टेम्परेचर पे हर एक तरीके की पार्टिकल्स की मूवमेंट बंद हो जाएगी। जैसे कि ये रिमोट है अभी प्लास्टिक का, और आपको पता है कि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो अपनी मीन पोजीशन के टू एंड फ्रो वाइब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि टेम्परेचर कितना है यहाँ 30 डिग्री सेल्सियस होगा यहाँ लगभग, है ना। हम्म। तो इस टेम्परेचर पे वाइब्रेट कर, लेकिन अगर हम इसी सब्सटेंस को कहां पर लेके जाएं, मान लो ये प्योर, प्योर, क्या नाम, प्योर सब्सटेंस है, मान लो according to the chemistry pure substance है, ठीक, अगर हम इसको जीरो केल्विन पे लेके चले जाएं या minus two hundred seventy three point one five kelvin पे लेके चले जाएं, ठीक, तो इसके मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करना भी बंद कर देंगे, पता है आपको। मतलब क्या हम लोग जिंदा रह सकते हैं? नहीं। बॉडी में किसी तरीके के मॉलिक्यूल्स का मोशन ही, वाइब्रेशन सब बंद हो जाएगा, तो जो भी आपकी बायोलॉजिकल प्रोसेस है सब बंद हो जाएंगे। तो आई थिंक आपको समझ में आ रहा है। बहरहाल मोटी मोटी बात यह है, ये स्टेटमेंट है, याद कर लो, ठीक है। इस टेम्परेचर पे, ठीक है, एंट्रोपी चेंज जो होता है, एंट्रोपी चेंज का मतलब जो हलचल होती है सिस्टम में, मॉलिक्यूल्स का जो मोशन होता है, ठीक है ना, वो जीरो हो जाता है। कोई भी एंट्रोपी यहां सिस्टम में, एंट्रोपी चेंज बिल्कुल भी जीरो हो जाएगा, डेल्टा एस बिल्कुल भी जीरो हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कहने का मतलब है Third Law of Thermodynamics को अगर हम एक स्टेटमेंट में बोलें तो डेल्टा एस बराबर जीरो एट टी बराबर जीरो केल्विन बोल दीजिए, या टी डिग्री सेल्सियस में लोगे अगर तो एट टी बराबर minus two hundred seventy three point one five degree Celsius, ठीक। इसको ही हम क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट, इसको ही हम क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ठीक है स्टूडेंट्स, इसको ही हम क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, करेक्ट। सो ये हो गया आपका, ठीक है, बस यही Third Law of Thermodynamics है। मीनिंग मैंने आपको बता दिया, इतने टेम्परेचर पे सब कुछ जम जाएगा, किसी भी प्रकार के किसी एटम का, मॉलिक्यूल का कोई मोशन नहीं बचेगा। नाउ स्टूडेंट्स ये चैप्टर हमारा फिनिश हो गया है, अब हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे फिजिकल केमिस्ट्री में, दैट इज इक्विलिब्रियम, या तो हम फिजिक्स का कोई चैप्टर स्टार्ट कर लेंगे, ओके।